Hey, what is up दोस्तों, कैसे हो, उमीद करता हूँ, आप बहुत ही अच्छी और बढ़ी आ होंगे आज में आप से डिसकस करने वाला हूँ, what is Amazon honeymoon period अब यह अगर आपने पहली बास सुना है, तो आप थोड़े बहुत शॉक्फ हो जाएंगे बढ़ यह बहुत इंपोरेंट कॉंसेप्ट है, और इसको समझना बहुत इंपोरेंट है एक नए सेलर के लिए, जो नया लिस्टिंग कर रहा है, या तो कोई भी नया आया आदमी जो Amazon के अंदर first time sell करने वाला है, यह सबी लोगों के लिए बहुत इंपोरेंट है और इस तर्मिनलोजी वेस्टन वर्ल्ड साहिए है, इसका मतलब और इसको और जानने के लिए आगे का वीडियो देखिए इसका मतलब आप एक नया प्रड़क इंटर्ड्यूस कर रहे हो Amazon के कैलोग में तो Amazon आपको benefit of doubt देता है, क्या देता है benefit of doubt इसका मतलब वह आपको यह नहीं समझेगा कि आपका product बहुत ही बकवास है या तो आप rank नहीं कर पाऊगे, तो सबसे पहले क्या होता है, जैसे आपने product listing की और जैसे आपका first inventory live होता है तब से आपको almost 30 to 45 days हर category का different होता है, Amazon एक benefit of doubt देता है, कि 30 दिन में आपको maximum exposure देगा इसका मतलब अगर आपका product कोई keyword जैसे समझे, tongue cleaner के लिए 8th page पे है, तो आपको वह 8th page पे नहीं देगा जैसे आपने advertisement start की, जैसे आपने sale बड़ी तो आपको वह 4th page से आपको एक chance देगा, आपको chance देगा कि आप जितने short period of time में कितना sale कर सकते हो, उनके दिमाग में यह होता है कि यह शायद नया product बहुत ही popular हो सकता है, तो यह आपको बहुत chances देते हैं, जगा आप auto campaign run करोगे, तो आपको और exposure देगा, तो आप जितनी sales यह 30 days में आज सकते हो, उतना ही Amazon आपको push करेगा different keywords में और different placements और ads में, उसे क्या होगा, कि अगर आपने तीस दिन में maximum exposure ला ला लिया, तो आपकी sale बहुत बढ़ जाएगी, और organically, आपकी ranking बहुत boost हो जाएगी, आप page number one, पहुत आपचार keywords के लिए आ सकते हो, अब ये strategy उसी चीज के लिए work करेगी, अगर आपका ASN या तो आपकी listing नई है Amazon पे, तो आपको इसका benefit कैसे लेना है, as a seller, आपको जब आपको इसकी product launch करते हो, उसकी listing बना दी, सब कुछ ready हो गया, जिस दिन आपका first inventory live होता है, आपको उसको ह हर जगे से sale लानी है, आपको maximum sale लानी है, वो keywords पे, और उसके लिए आपको क्या करना है, आपको करना पड़ेगा, salary type cash, auto, manual, targeting, ASIN, आपको इसकी indexation, आपको उसकी keywords, सब कुछ काफी जार optimize करने पड़ेगे, और day one से without review आपको launch करने पड़ेगे, जब आपने ये किया, तो Amazon के algorithm में ये लगता है, कि ये नया product है, और अच्छानक से इसको इतने सारे sales आ रहे है, वो ये चेकने करता है, पीपी 30 days इतने सारे sales आ रहे हैं अपको, every day इसको इतने sales आ रहे है, may be, ये product deserve करता है, कि मैं इसको और exposure दूँ, तो ये product बड़े-बड़े keywords पे, जैसे आपका इक तब main keyword आपको start करेगा rank करना, और अगर आपने इसका sales velocity 15-20 दिन तक maintain किया, तो आप almost सब major keywords में, having बहुत कम reviews भी आ आप काफी अच्छे से rank कर पा होगे, अगर 30-35 days में आपने इसका benefit नहीं लिया, तो ये आपको बहुत ही पीछे बेच देगा, हर चीज में, in terms of indexation या ranking, अगर आपकी ranking tongue cleaner है, और, मतलब वो keyword है, और अगर आपने 30-35 days में कोई बड़ा sales नहीं लाया, तो वो आपको बहुत ह आपकी पीछे page देगा, मतलब आप 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th page पर आ जाओगे, और दीरे-दीरे Amazon आपके products को de-index कर देगा, तो devalue कर देगा, because उनको ये लगता है, ये product में कोई दम नहीं है, और अगर ये product sell नहीं होने वाला है, तो हम इसे क्यों appear की है, अभी आपको ये समझ इसे ज्यादा click लेता है, और sale होता है, हम उसको ही push करेंगे, तो ये बहुत important है, Amazon honeymoon period 30-35 days का, generally हर category में होता है, तो आपको हर कुछ चीज़े करनी है, 30-35 days में आपकी sales बढ़ाने के लिए, ताकि आप long term, वो listing का बहुत benefit ले पाए, और रगाने के लिए आपकी ranking बढ़ा अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, तो please comment, like and subscribe, ने चीज़े comment में बताईए, क्या आपने honeymoon period के बार में कभी सुना है, और अगर सुना है, तो कभी आपने इसका use किया है, कभी इसका आपने utilize किया है, अगर किया है, तो क्या benefit मिला है, और अगर आपको personal ही बात करनी है में से, तो DM कीजे Instagram पे, और मैं Instagram पे काफी जादा active हो, तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो पे,